अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair, welcome back to Sadia Uzair's kitchen. तो आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़े का spicy baked pasta. तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर मैंने पास्ता को बॉईल करने के लिए एक पैन में लिया है पानी। अब इसके नीचे फ्लेम ऑन कर देंगे और इसमें शामिल करेंगे एक चाय का चम्मच नमक और दो खाने के चम्मच ऑयल। मिक्स कर लेंगे और इसमें बॉयल आने देंगे। तो जब पानी में इस तरह से बॉयल आ जाएगा तो फिर हम इसमें शामिल कर देंगे डेढ़ कप पास्ता। यहाँ पर मैंने मेजरिंग कप से नाप कर एल्बो शेप का पास्ता लिया है, आप किसी भी शेप का ले सकते हैं। तो अब पास्ता को पानी में इतनी देर तक बॉईल करना है जब तक कि ये 80 से 90% तक पक जाए। इस पॉइंट पर पास्ता को हमें मुकम्मल तौर पर नहीं पकाना, क्योंकि बाद में हमें इसको बेक भी करना है। तो यहाँ पर देखें पास्ता बहुत अच्छे से पक गया है, बस थोड़ी सी कसर इसमें बाकी है। तो बस अब इसके नीचे फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे छान लेंगे। और छानने के बाद पास्ता को नॉर्मल टैप वाटर से धो भी लेंगे ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाए। तो पास्ता को बॉईल करने के बाद दोबारा से मैंने वही कुकिंग पैन ले लिया है। इसमें अब हम शामिल करेंगे चार खाने के चम्मच ऑयल और ऑयल में एक छोटे साइज़ का प्याज बारीक चॉप करके शामिल करेंगे। इसी के साथ इसमें जाएगा दो खाने का चम्मच बारीक चॉप किया हुआ लहसुन। और अब लहसुन और प्याज को ऑयल में हल्का गुलाबी होने तक फ्राई कर लेंगे। और जब लहसुन और प्याज का कलर इस तरह से लाइट गोल्डन हो जाएगा तो फिर हम इसमें शामिल करेंगे 300 ग्राम boneless chicken, जो कि इस तरह से छोटे छोटे से क्यूब्स में कटा हुआ है। और चिकन ऐड करने के बाद अब हम इसको दोबारा से तीन चार मिनट तक पकाएंगे जब तक कि चिकन का कलर चेंज हो जाए। तो ये देखें तीन चार मिनट के बाद चिकन का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। अब इसमें हम शामिल करेंगे one third cup tomato paste, ये रेडीमेड tomato paste है। और इसी के साथ इसमें शामिल करेंगे आधा चाय का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधा चाय का चम्मच Orégano और नमक डालेंगे हम इसमें हस्बे जायका। और इसी के साथ इसमें शामिल कर देंगे आधा कप पानी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसे हम कवर कर देंगे। कवर करके हल्की आंच पर पाँच मिनट के लिए इसको पकने देंगे ताकि चिकन बहुत अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पर चिकन को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं, चिकन बहुत अच्छे से पक गया है। एक बार मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम शामिल करेंगे आधा cup cream, आधा कप ग्रेट की हुई cheddar cheese. मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को इसके नीचे बिल्कुल हल्का रखेंगे। हल्की आंच पर इसको इतनी देर तक पकाएंगे जब तक कि चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाए और तमाम चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो यहाँ पर देखें तमाम INGREDIENTS बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं, चीज़ भी मेल्ट हो गई है। तो अब इस पॉइंट पे हम इसमें शामिल कर देंगे उबला हुआ पास्ता और इसके नीचे फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और फ्लेम ऑफ करने के बाद पास्ता की बहुत अच्छे से मिक्सिंग कर लेंगे। तो पास्ता यहाँ पर आप देखें बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे एक बेकिंग डिश में।
बेकिंग डिश में पास्ता निकालने के बाद अब हम लेंगे दो खाने के चम्मच मक्खन जो कि सॉफ्ट है, और इसमें शामिल करेंगे थोड़ा सा food color. ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप नहीं ऐड करना चाहते तो आप मत ऐड करें। food color को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें शामिल करेंगे तीन से चार खाने के चम्मच breadcrumbs. Breadcrumbs को भी मक्खन में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ब्रेड क्रम्स को मिक्स करने के बाद अब हम सबसे पहले पास्ता के ऊपर डालेंगे ग्रेट की हुई mozzarella cheese और इसके बाद हम इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स और मक्खन का जो मिक्सचर हमने तैयार किया था वो फैला देंगे। इसकी वजह से पास्ता बेक होने के बाद ऊपर से थोड़ा सा क्रंची हो जाएगा और बहुत ही मज़े का बटर का फ्लेवर भी इसमें ऐड हो जाएगा। इसके ऊपर डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। अब इसको हम ओवन में बेक करेंगे इतनी देर के लिए जब तक कि चीज़ बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाए। ओवन नहीं है तो इसको बेक करने के लिए आप पतीले का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो लीजिए, यहाँ पर हमारा spicy baked pasta बेक हो चुका है। चीज़ भी बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है और ब्रेड क्रम्स की वजह से ये ऊपर से थोड़ा सा क्रंची भी हो गया है और सर्व होने के लिए बिल्कुल रेडी है। बहुत ही टेस्टी बना है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस भी ऑन कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसी के साथ ही अपना और अपनी फैमिली का बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।